जय मां डाटकाली भक्तों, आज का जो वीडियो आप टैगलाइन से समझ गए होंगे, आपके ऑफिस, आपकी फैक्ट्री, आपकी दुकान, आपके कार्यालय यानी कि आपके काम करने वाले स्थल को लेकर कुछ वास्तु टिप्स देने जा रहा हूँ। ये वास्तु टिप्स ऐसी होने वाली है जिसमें आपका करियर ग्रो करेगा, आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की पाओगे। और अगर किसी भी तरीके की प्रॉफिट लॉस वाले बिजनेस आप करते हो या नौकरी आप करते हो या टारगेट बेस्ड जॉब करते हो, किसी प्रकार का जहाँ पर आप सक्षम होना चाहते हो, जहाँ पर आप सफल होना चाहते हो, जहाँ पर आप प्रमोशन चाहते हो, अपनी तनख्वाह बढ़ाना चाहते हो या अच्छे से टिकना चाहते हो ना, तो ये वास्तु टिप्स आपके लिए बहुत काम आने वाली है। इस वीडियो के माध्यम से कुछ ऐसे वास्तु टिप्स मैं दूंगा जो आपके लिए 101% काम करेंगे अगर आप इन वास्तु टिप्स को फॉलो करते हो, क्योंकि अच्छा करियर बनाना और सफलता हासिल करना हर किसी के लिए महत्वपूर्ण होता है। हालांकि आपके कार्यस्थल पर खराब वास्तु होने से आपके करियर पर बहुत खराब असर पड़ता है। करियर के लिए वास्तु का पालन करने से आपको अपने जीवन में प्रगति और समृद्धि में मदद मिलती है। करियर के लिए वास्तु निश्चित रूप से आपके जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है, क्योंकि ये तय करेगा कि आपके जो जॉब है, आपका जो कल्चर है, आपका जो कार्य है, उस रूप से कितना अच्छा आप कमा सकते हो और कर रहे हो या कर सकते हो। ये सुनिश्चित करेगा कि आप सफलता प्राप्त करोगे या नहीं। आपको करियर के लिए वास्तु की मदद से अपने कार्य क्षेत्र में जो है कई सारी पॉजिटिव ऊर्जाओं की ज़रूरत पड़ती है और उन्हें बैलेंस रखने की ज़रूरत पड़ती है। इससे आपके बेहतर करियर की संभावनाएं बेहतर होंगी और घर में आपके सुख समृद्धि भी आएगी। तो सबसे पहले अगर मैं वास्तु टिप्स की बात करूं तो कुछ ऐसे वास्तु टिप्स जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा, आप लोगों से निवेदन है बिना स्किप करे पूरा वीडियो सुन के जाना है। और साथ ही साथ अगर फैमिली में या फ्रेंड या कोई अपना खास रिश्तेदार है जो करियर में अच्छे से ग्रो नहीं कर पा रहा है, चाहे उसकी खुद की फैक्ट्री हो, बिजनेस हो, दुकान हो, जॉब हो, किसी भी तरीके की कार्य में वो सफलता नहीं पा रहा है ना, तो आप ये वास्तु टिप्स शेयर करें उसके साथ, चाहे खुद से बताएं चाहे इस वीडियो को शेयर करके बताएं। यदि संभव हो तो आपको क्या करना है ना, अपने डेस्क के पीछे दीवार लगाकर बैठना चाहिए। ऐसा करने से आपको अपने बॉस का सहयोग प्राप्त करने में मदद मिलेगी। परिणाम को बेहतर बनाने के लिए आपको इस दीवार पर पहाड़ों की तस्वीर लगानी चाहिए। ऑफिस में ना सिर्फ आपकी स्थिति मजबूत होगी बल्कि आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। जब आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, जब आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, तो काम करने में जो ऊर्जा आएगी और जो मज़ा आएगा ना, वो डबल होता जाएगा। और जब पॉजिटिविटी साथ में रहती है तो हर जगह पे ग्रोथ मिलती मिलती है।
अगली जो करियर टिप्स के लिए वास्तु के अनुसार अपनी पीठ के पीछे की दीवार पर जल निकायों वाली पेंटिंग और पोस्टर नहीं टांगने चाहिए। यदि आप ऐसा करते हो तो आप अपने वरिष्ठों के सामने अच्छा व्यवहार नहीं कर पाएँगे और हो सकता है कि आपके सहकर्मी, आपके कलीग, आपके जो साथ में कर्मचारी हैं या वरिष्ठ आपकी इच्छा अनुसार आपका समर्थन ना करें। इसलिए यदि आप पदोन्नति की कतार में है, यानी कि प्रमोशनल आपकी एक्टिविटी है या प्रमोशन आपका होने वाला है और आप अपने करियर में ग्रो करने वाले हैं, तो अपने करियर में एक महत्वपूर्ण पड़ाव पर अगर आप हैं ना, तो सुनिश्चित करें कि आप ऐसी पेंटिंग से बचें और तुरंत अपनी पीठ की पीछे की दीवार को चेक करें कि जल निकायों वाली पेंटिंग आपके पीठ पीछे तो नहीं लगी है या आसपास तो नहीं लगी है। ठीक है, इन चीज़ों का आपने खास ध्यान रखना है। अब अगली जो करियर टिप्स है वो है कि भीड़ भाड़ वाली जगह पर काम करते हुए नए विचार आना संभव नहीं हो सकता। तो सिंपल सी रेमेडी है, अगर हो सके तो अगर आपको जैसे कहते हैं ना नए थॉट्स आना, कुछ कार्य में प्रगति करने के लिए, नई ऊर्जाओं को लाने के लिए आपको क्या करना है, जैसे खुले विचार चाहिए ना, उसी तरीके से खुला क्षेत्र चाहिए, खुली स्पेस चाहिए, खुली जगह चाहिए। और करियर के लिए वास्तु के अनुसार ऑफिस में कांच की खिड़की के पास बैठने से भी एक से एक नए विचार आते हैं और बहुत प्यारे प्यारे विचार आते हैं, बहुत पॉजिटिव विचार आते हैं और नेगेटिविटी से भी आप दूर बने रहते हो, है ना। तो अगली जो चीज़ है आपने ध्यान रखनी है, जब भी आप कोई ग्रुप मीटिंग के लिए आप जा रहे हो, आपका मीटिंग हॉल है या मीटिंग रूम है जहाँ पर आप ग्रुप के साथ बैठते हैं, या फिर आपकी कोई ग्रुप एक्टिविटी है जहाँ पर कोई रिजल्ट आपको मिलना है, या फिर उसका जो संशोधन हो कि कोई ना कोई कार्य आपका बाहर आना है जिसमें आप नाम कमाना चाहते हो, अपना नाम बनाना चाहते हो, तो उस नेम और फेम के लिए क्या करना है, एक सिंपल सी एक्टिविटी करनी है वास्तु के अनुसार। आपने क्या करना है, सबसे पहले तो उस रूम पे जाना है, दक्षिण पश्चिम दिशा का कोना देखना है और उस कोने में जाकर बैठना है या खड़े हो जाना है। मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, यदि आप दक्षिण पश्चिम दिशा में बैठते हैं या खड़े होते हो उस एक्टिविटी के लिए, उस मीटिंग के लिए, तो आपको उससे अधिक से अधिक लाभ प्राप्त होगा। इवन जो आपके सहपाठी होंगे, जो साथ के लोग होंगे, कर्मचारी होंगे, वो भी आपको सपोर्ट करेंगे आपका नाम बनाने में, आपको यश पाने में। अगली जो वास्तु टिप्स है वो है कि आपके कार्य क्षेत्र में जहाँ आप काम करते हैं, चाहे वो आपकी खुद की फैक्ट्री हो, चाहे वो खुद की कंपनी हो, चाहे आप किसी एम्प्लॉय के तौर पे वहाँ कार्य कर रहे हैं या आपकी दुकान है, वहाँ पर आपने कोई भी आरामदायक फर्नीचर होना चाहिए।
ठीक है, वास्तु अनुसार अगर हम देखें तो करियर में वृद्धि के लिए लकड़ी का फर्नीचर आयताकार शेप में या चकोर शेप में रखना सबसे अच्छा माना गया है। आपको अपने ऑफिस से टूटे हुए फर्नीचर को भी हटा देना है चाहिए, क्योंकि इसमें क्या होता है ना, आपको फाइनेंशियल आपका नुकसान होना शुरू हो जाता है। अगर टूटे फूटे फर्नीचर वहाँ पर है, टूटी चीज़ें वहाँ पर हैं और तुरंत आप चेंज नहीं करते हो तो इससे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। जो प्रॉफिट की सिचुएशन बन रही होगी, जो विन की सिचुएशन बन रही होगी, या आपका कोई भी टारगेट पूरा होना होगा ना, तो वो वहीं पर रुक जाएगा, नुकसान हो जाएगा। और नुकसान इसलिए होगा क्योंकि ये टूटी फूटी चीज़ें बहुत नेगेटिव आपका वास्तु दोष क्रिएट करती हैं। अगली जो सबसे बेहतर और सबसे बेस्ट वास्तु टिप्स है, यानी कि बहुत ही सरल तरीके की रेमेडी है, यदि आपके डेस्क पर जहां आप काम करते हैं वहां पर कोई लैंप है तो आपको ये सुनिश्चित करना चाहिए कि इस जो टेबल है उसे दक्षिण पूर्व कोने में रखा जाए। ऐसा करने से आप बेहतर अवसरों के साथ-साथ वित्तीय लाभ यानी कि जो फाइनेंशियल प्रॉफिट आप प्राप्त करेंगे। धन लाभ पाने के लिए आप इस दिशा में पौधे भी रख सकते हैं। तो सिंपल सा वास्तु तरीका है उस वास्तु दोष को मिटाने के लिए और पॉजिटिविटी और प्रॉफिट लाने के लिए आपने लैंप का जो सुनिश्चित करना है, वो टेबल जो होगा लैंप का वो दक्षिण पूर्व कोने में आपने रखना है। साथ ही साथ उसी कोने में आप एक ग्रीन पौधा या हरे रंग का पौधा आप धन लाभ के लिए रख सकते हो। ठीक है, अगली जो चीज़ है, अगर आप किसी भी ऑफिस के संस्थापक हो या मालिक हो तो आपको अपने लिए दक्षिण पश्चिम दिशा में एक अलग कैबिन बनाना चाहिए। ध्यान रखें ये ओनर्स के लिए है जो मेन एक्टिविटी वहाँ कर रहे हैं, जिनका अपना खुद का कार्य है, खुद की दुकान है, फैक्ट्री है, उन लोगों के लिए खास है कि आपने क्या करना है ना कि अपने लिए दक्षिण पश्चिम दिशा में एक अलग सा कैबिन बनाना है, अलग सा रूम बनाना है, क्योंकि वास्तुशास्त्र के अनुसार कार्यालय में सभी प्रक्रियाएं सुचारू रूप से चलने के लिए मालिकों को इस क्षेत्र में हमेशा उत्तर की ओर मुंह करके बैठना चाहिए। अगर आप कर्मचारी हो, अब देखो कर्मचारियों के लिए भी वास्तु टिप्स है, जो ओनर है उनके लिए तो ये हो गया कि उत्तर की ओर मुंह करके उन्हें बैठना चाहिए, और अगर आप कर्मचारी हो या फिर आप कार्य करते हो वहां पर तो उत्तर या पूर्व की दिशा की ओर मुंह करके बैठें। इससे जो उत्पादक होते हैं उसमें जो आपकी सेल होती है वो आपकी ग्रो करती है, वो बढ़ती है और आपको अपने करियर में आगे बढ़ने में मदद मिलती है। तो जिन लोगों को कन्फ्यूजन रहता है भाई किस दिशा में बैठें, तो जो भी लोग अगर कर्मचारी हैं या ओनर हैं, ओनर बैठेंगे उत्तर दिशा में और जो कर्मचारी हैं वो उत्तर या पूर्व दिशा की ओर मुंह करके बैठेंगे। तो दोनों को ही उत्तर दिशा तो दोनों के लिए ही चलेगी, दोनों ही उत्तर दिशा में फेसिंग यानी कि मुंह करके बैठना है, ये ध्यान रखें।
अगली जो चीज़ है वो है कि आपके ऑफिस में बिजली के उपकरण हमेशा दक्षिण पूर्व दिशा में रखे होने चाहिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि दक्षिण पूर्व गर्मी पैदा करने वाली वस्तुओं के लिए आदर्श है। सुनिश्चित करें कि जिस कमरे में ये वस्तुएँ रखी गई हैं ना, वहाँ सकारात्मकता और विकास को बढ़ाने के लिए अच्छी सी रोशनी हो, ठीक है। तो लाइटनिंग का आपने ध्यान रखना है। शीशे की मेज हर किसी के लिए शुभ नहीं होती है, लेकिन अगर आप इन्हें ऑफिस में रखते हो तो पश्चिम दिशा में होनी चाहिए। अगर शीशे को किसी भी तरह की क्षति होती है तो आपने उसे तुरंत अपने कैबिन से हटा देना है, क्योंकि ये भी आपके लिए लॉस की सिचुएशन पैदा कर सकती है। आपके कार्यालय में लीक हो रहे पाइप या नल को यथाशीघ्र ठीक कराया जाना चाहिए, क्योंकि वास्तु का सबसे बड़ा दोष होता है लीकेज। पानी की बर्बादी से आर्थिक नुकसान हो सकता है। करियर में अच्छी प्रगति की तलाश कर रहे हो किसी भी व्यक्ति को इस कदम को कभी भी नज़रअंदाज, नेग्लेक्ट या अवॉइड नहीं करना चाहिए। चाहे वो घर पे क्यों ना हो, चाहे वो आप अपने ऑफिस या कार्यालय या कहीं पर भी अपना कार्य कर रहे हो, ठीक है। तो इस चीज़ को आपने ध्यान देना है, क्योंकि सबसे बड़ा वास्तु दोष तब कहा जाता है जब आपके नल टपक रहे हैं और आप बंद कर रहे हो उन्हें, फिर से वो टपकना चालू हो रहे हैं। इसका अर्थ होता है या तो घर में कोई बड़ी बीमारी आने वाली है, ऑफिस में भारी नुकसान होने वाला है, या फिर कहीं ना कहीं आपके पैसे पानी की तरह बहने वाले हैं। तो इन चीज़ों से बचने के लिए ना आपने ये लीकेज, सीपेज, इन चीज़ों पे खास ध्यान देना है। अगली जो चीज़ है वो है कि जो आपका कार्यस्थल है, यानी कि जहां आप काम करते हैं ना, वहां पर कैक्टस या कांटेदार पौधे रखने से आपने बचना है। पौधे कार्यस्थल पर शांति और आराम का एहसास ला सकते हैं, लेकिन कांटेदार पौधे कर्मचारियों की सुरक्षा के लिए जोखिम पैदा कर सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि कर्मचारी गलती से खुद को कांटेदार पौधों से घायल कर सकते हैं। इसके अलावा कांटेदार पौधों को विशेष देखभाल और देखभाल की आवश्यकता होती है, जो समय लेने वाली हो सकती है और साथ ही साथ इसके लिए अतिरिक्त संसाधनों की आवश्यकता हो सकती है। इसलिए कम रखरखाव वाले गैर कांटेदार पौधों का चयन करना सबसे अच्छा है, जो उत्पादक कार्य वातावरण बनाने के लिए घर के अंदर पनप सकते हैं। तो जितना पॉजिटिव, जितना स्मूथ चीज़ों को रखोगे उतनी अच्छी ही स्मूथली ग्रोथ होगी। ऐसा नहीं होगा कि रुक के ग्रोथ आपकी हो रही है, कभी हो रही है कभी नहीं हो रही है। तो इन चीज़ों का हमने खास ध्यान रखना है ताकि एक फ्लो बना रहे, चाहे वो कैश फ्लो हो या एम्प्लॉय का जो पॉजिटिव फ्लो है वो बना रहना चाहिए। अगर दोनों चीज़ें बैलेंस रहेंगी तो आपकी जो ऑफिस में, आपकी जो जॉब में आपकी जो प्रगति होती ही रहेगी, ठीक है। ऐसे और वीडियोस, ऐसी और जानकारी, ऐसे और vastu टिप्स चाहिए, जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना नहीं भूलना और कमेंट में।
जय माता दी ज़रूर लिखें, दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।